एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में तुनी नामक एक गरीब और सुंदर चिड़िया रहती थी। वह अपनी तीनों सुंदरी बेटियों के साथ एक छतरी के नीचे रहती थी। उनका जीवन बहुत ही कठिन था, क्योंकि वे बहुत ही गरीब थे और उनके पास कुछ भी नहीं था। तुनी बहुत मेहनती थी और हर रोज चिड़ियाघर की खोज में चली जाती थी। वह अपने बच्चों को खाने के लिए कुछ भी ढूंढ लेती थी, लेकिन फिर भी उनकी समस्या कभी कम नहीं होती थी। तुनी के तीनों बेटियां भी बहुत प्यारी थी। उन्हें भी पता था कि उनके परिवार का आर्थिक स्थिति कितनी मुश्किल है। वे भी मां की मदद करती थी, जितना कि उनके बच्चों की ताकत थी। एक दिन एक सुनहरा अवसर मिला। तुनी ने एक बुलबुल को देखा, जो एक बड़ा और स्वर्णिम पैर लेकर उसके पास आ रहा था। वह बुलबुल थोड़ी देर बातचीत के बाद तुनी से कहा, मुझे तुम्हारी मदद की आवश्यकता है। मैं तुम्हें एक सच्चे रत्न के बारे में बता सकता हूँ, जो मेरे पास है। तुनी बहुत ही चौंकी थी। उसने बुलबुल की बात सुनी और उसे मदद करने का वादा किया। बुलबुल ने उसे एक स्वर्णिम अंडे की खोज में मदद करने के लिए कहा। तुनी और उसकी तीन बेटियां बुलबुल के साथ अंडे की खोज में निकल पड़ी। वे एक बड़े पहाड़ के पास पहुंचे, जहां बुलबुल ने उन्हें अंडा दिखाया। वहां पर एक स्वर्णिम अंडा था, जो किसी भी सच्चे सपने की तरह दिखाई दिया। तुनी ने उस अंडे को ध्यान से संभाला और घर ले आई। वहां पर उन्होंने उसे एक सुंदर मंदिर में रखा और उसकी देखभाल की। कुछ दिनों बाद वहां से एक सुंदर चिड़िया निकली, जिसमें स्वर्णिम पंख थे। तुनी और उसकी तीन बेटियां बहुत खुश थीं। उन्होंने वह चिड़िया अपने परिवार का सदस्य बनाया। चिड़िया ने उन्हें धन, धान्य और सुख संपत्ति के साथ आशीर्वाद दिया। उनका जीवन अब बहुत ही सुखमय और समृद्ध था।
Share and subscribe my channel for cartoon video.